तो इस वाली वीडियो में हम लोग समझेंगे voice of customer dashboard को जो Flipkart में नया इंट्रोड्यूस हुआ है। तो उसके लिए मैंने ये dashboard ओपन कर लिया है। जैसे कि आपको एक चीज़ तो पता होगी कि लिस्टिंग में जब भी आप जाते हो तो लिस्टिंग में यहाँ पर आपको जस्ट सेकंड में एक बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ। लिस्टिंग में आपको यहाँ पे सामने देखिए लिस्टिंग क्वालिटी आया रहा है dashboard. इस पर मैंने वैसे डिटेल वीडियो बना दी है, वो आप जाके चेक कर लेना, मैं उस इस वीडियो के एंड में इसका लिंक दे दूँगा। तो इसमें मैंने ये सारा कुछ आपको बता दिया था कि ये लिस्टिंग क्वालिटी dashboard में होता क्या है, राइट। बट इसी चीज़ को थोड़ा रिफाइंड वे में थोड़ा अलग से अभी Flipkart ने इंट्रोड्यूस किया है, वो है ग्रोथ tab में। आप यहाँ पर voice of customer वाला tab देखोगे तो इस tab को थोड़ा हम स्टडी करेंगे और इससे हम क्या बेहतर कर सकते हैं अपनी सेल को इंक्रीज़ करने में, उस पर बात करने वाले हैं। So welcome to Rishi commerce, I am Rishi. सीधे स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए टॉप में यहाँ पर लिखा हुआ आ रखा है voice of customer dashboard. तो यहाँ पर मेन आपको इस dashboard में कंप्लीटली क्या पता चलेगा कि कस्टमर आपके प्रोडक्ट के लिए कैसा रिस्पॉन्ड कर रहा है, क्या आपके प्रोडक्ट में कोई खराबी चल रही है या कोई ऐसा पॉइंट जो हर एक कस्टमर पॉइंट आउट कर रहा है तो वो यहाँ पर आ जाएगा। तो ये बहुत अच्छी बात है। पहले क्या होता था, जब भी हमें रिसर्च करना पड़ता था कि कस्टमर हमारे प्रोडक्ट के बारे में क्या कहना चाह रहा है, तो हम क्या करते थे, रिटर्न्स देखते थे कितने आ रहे हैं हमारे रिटर्न्स में, क्या क्या कमेंट डाल रहा है कस्टमर, वो सब डालते थे। वो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता था। बट ये अगर अलग सा dashboard आ गया है तो इसको आप बहुत अच्छे से यूज़ करके अपने रिटर्न्स भी कम कर सकते हो, अपने प्रोडक्ट अपने कॉम्पिटिटर से भी कम्पीट करके देख सकते हो कि उनका कैसा चल रहा है और मेरा उनसे बेहतर चल रहा है या ख़राब चल रहा है। तो बहुत डिटेल में हम लोग बात करेंगे, ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा वीडियो, सीधे स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर आप सबसे पहले टॉप में देखोगे quality issues customer have reported about your product, आपके प्रोडक्ट के रिगार्डिंग कस्टमर क्या क्या बोल रहा है, क्वालिटी इशू क्या क्या उसका है। अगर आप रिकमेंडेशन को अप्लाई करते हैं, जो भी रिकमेंडेशन यहाँ पर दे रखी है, तो आप इतना बचा सकते हैं। तो ये तो चलिए वैसी डेटा है रैंडम। अब यहाँ पर देखिए क्वालिटी वाइज ब्रेकडाउन यहाँ पर दे रखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि लिस्टिंग में जब ये वाला अपडेट आया था एक्सीलेंट, गुड, एवरेज, बैड, तो वहाँ पे फिल्टर करने का कोई भी ऑप्शन नहीं था, बट यहाँ पर फिल्टर करने का ऑप्शन है आपके पास। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड कलर में जो भी होगा वो बैड होगा, एवरेज जो होगा वो ऑरेंज कलर या येलो कलर में होगा, गुड जो होगा वो ब्लू में होगा और एक्सेलेंट जो होगा वो ग्रीन में होगा। तो ये जो क्लाइंट है हमारे, इनका आप देखोगे 25% जो है वो ब्लू में है, मतलब कि गुड में चल रहा है, और बाकी 75% जो है वो एक्सेलेंट में चल रहा है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि 75% तो एक्सेलेंट में है लिस्टिंग और बचे हुए जो 25 हैं वो गुड में है, कोई भी एवरेज में नहीं है और बैड में नहीं है। इसके पीछे रीज़न ये भी है कि नई लिस्टिंग्स हो सकती हैं, तो नई लिस्टिंग में कई बार ये डेटा प्रॉपरली अपडेट अभी तक नहीं हुआ रहता है। बट आप मुझे एक चीज़ बताओ, आपके एक्सेलेंट में कितने परसेंटेज यहाँ पर शो हो रहा है? वैसे कई सेलर्स को ये अपडेट अभी नहीं आया है, बहुत जल्दी आ जाएगा, जैसे ही आ जाएगा आप मुझे कमेंट में बता देना। सो मेरे हिसाब से आपका जो रहना चाहिए 50% से ऊपर तो एक्सेलेंट रहना चाहिए। उसके बाद जो बचे हुए परसेंटेज है उसमें मैक्सिमम जो है मतलब सेवेंटी टू एट्टी परसेंट उसमें गुड होना चाहिए, और जो कुछ परसेंटेज है दस पंद्रह परसेंट वो ही एवरेज में आना चाहिए। बैड में कोई भी नहीं, जो बैड में आ गया मतलब आपको सीधे उसको पॉज कर देना है, उसके बाद उसको बेचने का कोई फ़ायदा नहीं, उस पर गलत रेस्पॉन्स आ रहा है, उसको आप बेच नहीं सकते, उससे आपका नुकसान ही हो रहा है। एवरेज जो आ रहे हैं उनमें आपको इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले ये जो ऊपर स्लाइड दे रखा है ये बहुत काम का है, इसको आपने अपने अकाउंट पे चेक करना है, ठीक है। और आपके पास ये ऑप्शन आया नहीं आया मेरे को आप बताओ कमेंट में, क्योंकि बहुत सारे ऑप्शंस में मैं वीडियो बनाता हूँ, बाद में पता चलता है कि कई सेलर के पास वो ऑप्शन आया नहीं है, बट आ जाएगा, आप अभी से इसको सीख लो, राइट। तो चलिए नीचे आ जाते हैं। अब यहाँ पर आप डिटेल में इनको रीड कर सकते हैं, कैसे रीड करना है। सबसे पहले तो आप चाहें तो यहाँ पे कैटेगरी का फिल्टर लगा सकते हैं, मैं अभी कैटेगरी का फिल्टर नहीं लगाऊंगा। आप ब्रांड का फिल्टर लगा सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके मल्टीपल ब्रांड्स आप बेच रहे हो या मल्टीपल कैटेगरी बेच रहे हो तो ब्रांड वाइज आप यहाँ पर देख सकते हो, राइट। उसके बाद यहाँ पर ऊपर आप जिस पे भी क्लिक करोगे वही लिस्टिंग नीचे शो होगी। तो सबसे पहले मैं 75 पे क्लिक करता हूँ तो 75 एक्सीलेंट वाले हैं उन वो हम देखने वाले हैं। ऑल लिस्टिंग पे आप क्लिक करोगे तो सारी लिस्टिंग आ जाएगी, मतलब 25% भी 75 वाली भी, ठीक है। अभी मैं 75 वाली देख रहा हूँ। उसके बाद not searchable and एफेश्योर्ड लॉस, ऐसे प्रोडक्ट जिन पे जो सर्चेबल नहीं है या फिर एफेश्योर्ड लॉस्ट हो गया है वो यहाँ पर आ जाएंगे। At risk of search visibility, जिनकी विजिबिलिटी अब बहुत जल्दी जाने वाली है, रिस्क पे है, वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। टॉप क्वालिटी लिस्टिंग आपकी जो मतलब एक्सीलेंट में आते हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो अभी टॉप क्वालिटी लिस्टिंग ही हम लोग देख रहे हैं। फिर से मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट यही आपका यहाँ पर लगा हुआ रहता है, तो यही यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर आप लिस्टिंग वाइज आप देखिए, सबसे पहले मान के चलिए ये पहली लिस्टिंग है, ये लिस्टिंग मैं आपको क्लिक करके बता भी देता हूँ। ये है, देखिए वुमेन कुर्ता है, प्लस इसमें पैजामा भी है और दुपट्टा सेट भी है, ठीक है। इसकी जो क्वालिटी है वो एक्सीलेंट में आ रही है। अगर मैं यहाँ पे एनलार्ज करता हूँ तो देखिए यहाँ पे एक्सीलेंट का सारा डिटेल्स दे रखा है कि कैसे कैसे है, क्या क्या इसमें चल रहा है। अभी आप चाहें तो यहाँ पे कंपैरिजन भी देख सकते हैं। इस पे मैंने डिटेल वीडियो बनाई है तो मैं इसको नहीं समझाऊंगा, उसके लिए मैं इस वीडियो के एंड में दे दूंगा, जाके वो वीडियो देख लेना। एफ शॉर्ट पे भी मैंने इन पे भी डिटेल वीडियो बना रखी है, ये भी आप मतलब अगर नहीं भी मैं दूंगा तो आप Flipkart हेल्प वाली जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके चेक कर लेना, या आप डायरेक्ट यूट्यूब पे सर्च करोगे मेरा नाम लिख के तो आ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप जीएमवी लॉस पे देखिए तो उनतीस रुपये का जीएमवी लॉस है, ये कोई बड़ा बड़ा कोई डेटा नहीं है तो इन पर आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। हाँ, अगर यहाँ पर जै, जैसे मान के चलिए गुड में मैं लगाता हूँ तो यहाँ पे जीएमवी लॉस ज़्यादा दिखेगा आपको, और वहीं आप एवरेज का लगाओगे तो उसमें जीएमवी लॉस और ज़्यादा दिखेगा। मतलब कि आपका कस्टमर फीडबैक की वजह से जो लॉस हो रहा है वो यहाँ पर आपको शो होगा। तो ये अगर नंबर ज़्यादा है तो उसको आपको प्रायोरिटी पे काम करने की ज़रूरत है। उसके बाद यहाँ पे रेटिंग देखिए आप वर्सेस बेंचमार्क, तो हर कैटेगरी का क्या होता है, एक बेंचमार्क होता है, ठीक है। जो आपके कॉम्पिटिटर होते हैं, मान के चलिए ये कुर्ता सेट बिक रहा है, कुर्ती वगैरह, तो इसमें आपके कॉम्पिटिटर भी होंगे, तो वो कॉम्पिटिटर का रेटिंग कितना चल रहा है वो यहाँ पर नीचे दिखाया जाएगा, ये वाला आप देख सकते हैं नीचे वाला, और आपका क्या चल रहा है वो यहाँ पर ऊपर में शो होगा। तो आप देखिए एक्सेलेंट में है तो 4.04 आपका है और 4 इसमें बेंचमार्क चल रहा है, इसका मतलब आपका बेंचमार्क से ऊपर ही है, बहुत अच्छी बात है। रिटर्न्स भी आप देखेंगे तो यहाँ पे बेंचमार्क 8.87 का है, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ अगर ये हो, ये देखिए 8.87 का है और आपका जो चल रहा है वो 5.01 का चल रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो मैं फिर से जूम आउट कर देता हूँ। उसके बाद ये पहली वाली लिस्टिंग हमने देखी तो इसमें सब कुछ ओके है, कोई दिक्कत नहीं है, एक्सेलेंट में ये आ रहा है। इम्प्रूव रिकमेंडेशन, तो रिकमेंडेशन यहाँ पर अगर आपको देनी होगी किसी को, सॉरी अगर आप flipkart को कोई भी रिकमेंडेशन देनी होगी तो वो यहाँ पर आपको बता देगा। जैसे यहाँ पर तो कोई रिकमेंडेशन नहीं है, जस्ट आपको वही इंसाइट्स दिखाएगा, राइट। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे ये वाला आप देखिए, ये वाले प्रोडक्ट में तो इसमें हो सकता है फैब्रिक को लेके बहुत ज़्यादा कंप्लेंट्स आ रही है, तो इम्प्रूव फैब्रिक क्वालिटी पे यहाँ पर आ रखा है। अगर आप इसको एक्सेप्ट कर लेंगे तो डबल टिक आ जाएगा, नहीं एक्सेप्ट करेंगे तो ऐसे ही रहेगा। मान के चलिए एक्सेप्ट कैसे करना है, जस्ट इस पर क्लिक करके I will apply these suggestion पे क्लिक करना है, राइट। और अगर कुछ और है तो यहाँ पे this suggestions are not helpful करके यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं। दोनों में से कोई भी क्लिक करेंगे ये डबल टिक यहाँ पर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ भी है upgraded cloth quality, top sellers upgraded cloth quality from 120 GSM to 140 GSM। अब जीएसएम क्या होता है, तो कपड़ों की क्वालिटी का एक मेजरमेंट होता है, राइट। जो कपड़े में डील करते हैं उनको पता होगा, आप इसकी फुल फॉर्म मुझे कमेंट में बता देना। 120 से 140 कर दिया है सेलर्स ने, मतलब जो आपके कंपटीटर्स हैं, तो आप भी इस क्वालिटी को इम्प्रूव करिए। ये यहाँ पर आपके लिए फीडबैक आ रखा है, जो कि बहुत अच्छा फीडबैक है, हेल्पफुल फीडबैक है, आप इसको ज़रूर ले सकते हैं, राइट। बट उसके बावजूद भी आप देखेंगे इसमें बहुत अच्छा चल रहा है। हाँ, इसमें थोड़ा बहुत क्वालिटी का इशू है तो यहाँ पर बता दिया गया है। बाकी में कुछ भी नहीं है, इनसाइट्स दे रखे हैं, वो इनसाइट्स आप चेक करके उस इनसाइट से कुछ ना कुछ आपको निकालना है उस प्रोडक्ट के लिए, वो क्या निकालना है वो आप इनसाइट्स वाली वीडियो में आपको मिल जाएगा, राइट। तो ये था एक्सीलेंट वाला। एक्सीलेंट वाले में आपको कुछ ज़्यादा मिलेगा नहीं काम करने के लिए, बट जब आप यहाँ पर बैड क्वालिटी गुड में जाएंगे, सॉरी एक्सीलेंट से नीचे गुड है, गुड में जाएंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें इंप्रूवमेंट के लिए मिलेगी। जैसे जी एम ई लॉस इसमें हो रखा है तो आप उतना भी नहीं है बट फिर भी थोड़ा बहुत है, तो आपको इसमें इम्प्रूवमेंट करना पड़ सकता है। बाकी गुड भी ऑलमोस्ट एक्सीलेंट के बराबर है, बट थोड़ा बहुत इसमें जो है वो आप यहाँ पे इंसाइट्स चेक करेंगे।
जस्ट सेकेंड, इस बैड में इनसाइट्स में देखिए बैड में आ रहा है और यहाँ गुड लिखा हुआ है। एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ, अगर रिफ्रेश करने में सही आ गया तो ठीक है, अदरवाइज होता है ऐसा। मैं इसलिए बोला कि जो नई लिस्टिंग है उसमें ये डिफ़ॉल्ट मतलब इसमें गलतियाँ रहती हैं flipkart की। इनसाइट, हाँ तो ये गलती ही है, मैं इस, इसको बोलूँगा। यहाँ पर तो गुड में आ रहा है, बट यहाँ से अगर आप इनसाइट्स में क्लिक करेंगे तो ये बैड में आ रहा है। तो आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। और ये मैंने एक शॉर्ट में रील में बताया भी था कि flipkart में जो ये न्यू सर्विस dashboard स्टार्ट किया है, जहाँ पर गुड बैड या फिर एवरेज एक्सलेंट बता रहा है, वहाँ पे डेटा अभी भी एक्यूरेट नहीं आ रहा है, वहाँ पर अभी भी दिक्कत चल रही है। तो ये दिक्कत ऑब्वियसली मुझे लगता है जल्दी से शॉर्ट आउट हो जाएगी। अब अगर ये बैड में है तो ऑब्वियसली इसमें आपको आ, काम करना पड़ेगा, तभी जाके ये गुड में आएगा। तो उसके लिए आप ये वाली वीडियो देख लेना जिसमें मैंने प्रॉपर ये सब समझा रखा है, इस वीडियो के एंड में मैं दे दूंगा। तो इस वाले सेम ये वाला भी हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। ये गुड में है तो ये यहाँ भी गुड में है, चलिए यहाँ पर ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एटलीस्ट आपको बेड वाले में यहाँ पर वर्क करना है, और बेड वाले में अगर वर्क कर रहे हो नहीं हो रहा है तो उसके बाद उसको पॉज कर दो, क्योंकि बहुत ख़राब फीडबैक उसके आपके आ रहे हैं। तो ये था voice of customer dashboard. I hope ये पूरा समझ में आपको आ गया होगा। लाइक करे बिना नहीं जाना है वीडियो को, लाइक कर दो यार, टाइम थोड़ी लगता है। सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, सब्सक्राइब बहुत कम सेलर कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर देना। और उसके बाद जो इसके बाद मैं इस वीडियो के एंड में दूंगा वो वीडियो ज़रूर देख लेना। Till then thank you very much, keep selling on Flipkart.